हेलो दोस्तों, क्या आप जानते हैं अप्रैल 2020 से नवंबर 2021 की तेज़ी के बारे में, जहां पर हमारा इंडेक्स ऑलमोस्ट डबल हो गया था। आप भी इसी प्रकार की तेज़ी के बारे में अगर उम्मीद कर रहे हो तो इस वीडियो के अंत तक बने रहिए। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ऐसी ही एक बड़ी वाली तेज़ी के बारे में, जहां पर मार्केट में बहुत बड़ी वाली तेज़ी बनने वाली है, जो अप्रैल 2020 से नवंबर 2021 तक बनी थी। इससे पहले निफ्टी के सपोर्ट लेवल तथा Resistance Level के बारे में बात करने वाले हैं। इसके साथ बात करने वाले हैं कि हमें कौन से सपोर्ट लेवल के पास इन्वेस्टमेंट करना चाहिए जहां पर हमारा इन्वेस्टमेंट काफ़ी सेफ हो। बात करें नवंबर 2021, उसी के बाद से मार्केट एक करेक्शन में चल रहा है। मार्केट एक करेक्शन में, साइडवेज करेक्शन में चल रही है। ये इसका सपोर्ट लेवल है और यहाँ पर इसका Resistance Level है। मार्केट हर बार अपने रेजिस्टेंस के पास आती है और नीचे की एक तरफ पुश हो जाती है यहाँ से, और हर बार मार्केट अपने सपोर्ट के पास जाती है और ऊपर की तरफ चलना स्टार्ट कर देती है। अब फिर से मार्केट नीचे की तरफ यानी मूव करना स्टार्ट कर दिया है और यह अपने रेजिस्टेंस के पास जाके रेजिस्टेंस फेस करने को मिल रहा है। क्या ये फिर से यहाँ पे आएगा? पंद्रह हज़ार हमें देखने को मिलेगा? क्या हम बीच में रुक जाएंगे या क्या क्या हम यहाँ से ऊपर की तरफ ब्रेक करके निकल जाएंगे? ये कंडीशन हम एक छोटे टाइम फ्रेम के चार्ट में देखेंगे क्या होने वाला है, इस जगह पे हमें क्या देखने को मिला है और ये मार्केट कब तक करेक्ट वो अपने आप को करेगी और कब हमें बड़ी वाली तेज़ी देखने को मिलेगी। तो दोस्तों ये हमारा छोटे टाइम फ्रेम का चार्ट है। यहाँ पे हमारा मेजर Resistance Level था वो यहाँ पे है और यहाँ से हम हर बार नीचे की तरफ रेजिस्टेंस हुए हैं। अब हमारा जो सपोर्ट लेवल है वो पहला सपोर्ट लेवल हमारा यहीं के पास है। मीन्स हमारा जो यस्टरडे वाला लो था वो था सोलह सत्रह हज़ार चार सौ अस्सी रुपये का। ये जो हमारा Resistance Level यहाँ पे था इस जगह पे, और हमारा सपोर्ट लेवल जो कल बना था वो सत्रह हज़ार चार सौ अस्सी के आसपास बना हुआ है। तो दोस्तों ये हमारा मेजर सपोर्ट लेवल है छोटे टाइम फ्रेम का। अगर यह टाइम फ्रेम नीचे की तरफ ब्रेक हो जाती है, इस जगह से यह टाइम फ्रेम नीचे की तरफ ब्रेक हो जाती है, यहाँ से जो 17,480 का लेवल नीचे की तरफ ब्रेक हो जाता है, जो छोटे टाइम फ्रेम जिसको हम हावरली का टाइम फ्रेम बोलते हैं, वो नीचे की तरफ ब्रेक होता है तो हम डेली के टाइम फ्रेम में आ जाएंगे और डेली के टाइम फ्रेम के ऊपर उसका सपोर्ट लेवल बनेगा। तो हमारा डेली का ये अगर ये ब्रेक हो जाता है तो डेली का सपोर्ट लेवल हमारा रहने वाला है वो है 16,900 के आसपास का, मीन्स यहाँ पे रहेगा, इस जगह पे हमारा सपोर्ट लेवल रहने वाला है। मार्केट यहाँ से जैसे ही ब्रेक नीचे की तरफ होती है तो यहाँ तक आ जाएगा। अगर हम यहाँ से ये जो जगह था हमारा, ये जो जगह था, अगर यहाँ से हम ब्रेक नहीं होते हैं तो हम फिर से ऊपर की तरफ बाउंस ले सकते हैं और अपने रजिस्टेंस के पास जाएंगे और ये रजिस्टेंस के पास जाके हम फिर से रजिस्टेंस फेस करेंगे और या तो हम यहाँ पे ब्रेक हो जाएंगे। अगर यहाँ से ब्रेक नहीं होती है तो फिर हम नीचे की तरफ रेजिस्टेंस फेस करेंगे, फिर कौन सा लेवल से आएगा वो हम आगे बताएंगे। हमारा जो मेजर सपोर्ट लेवल क्या रहने वाला दोस्तों, ये अगर नीचे की तरफ ब्रेक हो जाता है, हमारी खुशखबरी यही रहनी चाहिए, अगर ये नीचे की तरफ ब्रेक होता है तो जैसे हम 16,900 के आसपास आएंगे, यहाँ पे इस जगह पे आ जाएंगे, तो यहाँ पर हमें बाई करना होगा इस जगह पे। ये जो काफ़ी सेफ है, यहाँ से हम ज़्यादा नीचे नहीं जाएंगे, फिर वीकली की करेक्शन में चले जाएंगे, जो उसके बाद में अगर जाएगा तो मैं वीडियो बनाऊंगा क्या करना होगा। पर यहाँ पे जैसे आता है मार्केट यहाँ पे आ जाती है तो आपको इन्वेस्टमेंट करना काफ़ी अच्छी अच्छी जगहों में। अगर ये यहाँ पे नहीं आती है और यहीं पे रह जाती है मार्केट इसी जगह के ऊपर, तो हमें क्या करना होगा, यहाँ पर छोटी पोजीशंस लेके रखनी होगी और अपने रेजिस्टेंस तक जब मार्केट जाती है तब तक रखनी होगी, फिर यहाँ पे एग्जिट करना है। अब बात करेंगे मार्केट में वो बड़ी वाली तेज़ी कब आने वाली है जिसके बारे में हम वीडियो की स्टार्टिंग में बात किए थे, उस तेज़ी के बारे में। तो वीकली का चार्ट हमारे सामने खुला हुआ है, हम बात करने वाले हैं अब बड़ी वाली तेज़ी कब आने वाली है। तो यहाँ पर हमारा रेजिस्टेंस लेवल है ये वाला, और ये हमारा सपोर्ट लेवल है ये वाला। मार्केट ऑलमोस्ट यानी एक साल से इसी रेंज में काम कर रही है, इसी रेंज में काम कर रही है। हमें यह है देखना है कि ये कब तक काम करना है। दोस्तों इस तरह की रेंज में जब कोई भी चीज़ काम करती है और वो ऊपर की तरफ ब्रेक होती है तो वहाँ पे बहुत बड़ी तेज़ी बनती है।
जैसे ही ये रेजिस्टेंस ब्रेक होता है तो बहुत बड़ी तेज़ी बनती है। तो यहाँ पर यह रेजिस्टेंस यानी हमारे एक से दो से तीन महीने के अंदर लास्ट यानी आने वाले दिसंबर तक ये रेजिस्टेंस ब्रेक हो जाना चाहिए। अगर नहीं होता है तो फिर हम इसी जब तक इस रेंज में काम करते हैं, मार्केट मीन्स इसी रेंज में जब तक काम करेगी इस रेंज में, और यह रेंज कितनी भी हो आगे चलती रहनी चाहिए और ब्रेक नहीं होती है नीचे की तरफ, तो तब तक हम बहुत बड़ी तेज़ी में रहेंगे। और जब भी यह रेंज ऊपर की तरफ ब्रेक हो जाती है, ऊपर की तरफ ब्रेक हो जाती है, और जब भी ब्रेक होती है, जब भी ब्रेक होती है, तब हमें जो ये पीछे वाला सीन देखने को मिला था, ये वाला सीन, इतनी ही तेज़ी ऊपर की तरफ देखने को मिलेगी। इसके साथ और बता देता हूँ, ऑलमोस्ट यानी ऑलमोस्ट यानी पूरी दुनिया के मार्केट में इंडियन मार्केट ही ऐसा है जो तेज़ी की तरफ जा रहा है। तो आप सोच सकते हो हम कितनी बड़ी तेज़ी में जाने वाले हैं। इसके साथ आपको बता देता हूँ बड़ी वाली इन्वेस्टमेंट आपको कब करना है। दोस्तों, जब भी मार्केट हमारी यानी अपने सपोर्ट लेवल इस जगह पे, जब भी इस जगह पे सपोर्ट लेने अगर कभी भी आ जाए, तब हमें अपनी बड़ी वाली इन्वेस्टमेंट करनी है। अब ये सपोर्ट लेवल जब भी हमें मिल जाए यहाँ पे, तब बड़ी वाली इन्वेस्टमेंट करनी है इस जगह पे, इस जगह पे जब भी मिलता है तब बड़ी वाली इन्वेस्टमेंट करनी है। और वो भी इतनी बड़ी वाली दो तीन साल वाली इन्वेस्टमेंट जहाँ पे काफ़ी अच्छे पैसे बनने वाले हैं और इंडिया की मार्केट काफ़ी अच्छी स्थिति में और काफ़ी ऊपर जाने वाली है। तो दोस्तों, ऐसी ही वीडियो हम लाते रहेंगे जब भी मार्केट में कुछ अलग हो रहा होगा तथा मार्केट किसी एक चैनल से दूसरे चैनल में प्रवेश कर रही होगी, जिससे आपको पहले ही पता चल जाएगा और आप काफ़ी अच्छे से इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। इसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आने वाले वीडियो से आप दूर नहीं रह सके और वीडियो आप तक सबसे जल्दी पहुँचे। इसके साथ आप हमारे TELEGRAM पर जुड़कर के भी स्टॉक्स का फ़ायदा उठा सकते हो, जहां पर बड़े-बड़े टारगेट के साथ बहुत ही छोटा स्टॉप लॉस दिया जाता है तथा ऑलमोस्ट स्टॉक अपने टारगेट अचीव करते हैं। TELEGRAM का लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप यहाँ डिस्क्रिप्शन को चेक करके ज्वाइन हो सकते हो। तथा मार्केट के अलावा TELEGRAM पे दिए गए स्टॉक्स जो बड़े टारगेट अचीव किए हैं उनके वीडियो भी हम यहाँ पे लाएंगे, जिससे आपको पता चलेगा कि हम कौन सी जगह पर स्टॉक देते हैं और इसका टारगेट कैसे अचीव होता है, जिससे आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तो बने रहे हमारे साथ। जय हिंद, जय भारत।